वो एक मीम वायरल हुआ था ना, एलविश भाई के आगे कोई कुछ बोल सकता है क्या? अब एलविश भाई के आगे कोई कुछ बोले या ना बोले उस बारे में तो खैर हमें सोचने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक बात है कि पुष्पा भाऊ के आगे तो कोई कुछ नहीं बोलने वाला भाई। बॉलीवुड ने भी अपने हाथ खींचने शुरू कर दिए। दरअसल जैसे जैसे पुष्पा की रिलीज डेट नज़दीक आती जा रही है, बस पाँच तारीख को पुष्पा रिलीज होने वाली है, बमुश्किल छः सात दिन बचे हुए हैं। कुछ ही दिनों में पुष्पा की एडवांस बुकिंग भी शुरू हो जाएगी। तो ऐसे में बॉलीवुड की जो भी मूवीज बड़ी बजट वाली थोड़ी बहुत भी अब पुष्पा के रिलीज के इर्द गिर्द रिलीज होने वाली थी, उन सभी ने अपने कदम पीछे खींचना शुरू कर दिया है। और देखिए, इसमें कोई गलत बात नहीं है, इसमें अच्छी बात है। अच्छी बात यह है कि जब आपको पता है कि आपकी मूवी में पोटेंशियल है अच्छा करने की, और हो सकता है कि पुष्पा के ऑरा के अंदर वो ओवर शेडो हो जाए और उस मूवी को वो पब्लिक ना मिले जिस पब्लिक की वो वाकई में हकदार है, तो जाहिर सी बात है भाई नुकसान तो आ, कहीं ना कहीं मेकर्स का होना ही है। ऐसे में जहां आपको पता है कि भाई इस लड़ाई में हमारा नुकसान हो सकता है, तो उस लड़ाई को ना लड़ने में ही बेहतरी होती है, मेरा ये मानना है। दरअसल यहां पर मैं बात कर रहा हूं Chhava के बारे में, वो मूवी जो कि Vicky Kaushal की आने वाली एक ऐसी मूवी है जिसमें कि उनका किरदार कई लोगों के जहन पर एक गहरी छाप छोड़ सकता है। और जाहिर सी बात है, इस मूवी को अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचना है तो उसको ऐसी कंडीशन में रिलीज करना पड़ेगा जहां पर इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख सकें। दरअसल जो अपडेट अपडेट निकलकर सामने आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि pan India star Allu Arjun की film Pushpa two the rule theatres में तगड़ा धमाका करने के लिए तैयार है। फिल्म का ट्रेलर आने के साथ ही इसके धांसू ब्लॉकबस्टर बनने की गारंटी देने वाला माहौल भी टोटली बन चुका है। Allu Arjun और pushpa 2 का इंतजार करने वालों के लिए अब अच्छी खबर यह है कि इससे क्लैश होने जा रही एकमात्र बड़ी फिल्म भी अब साइड हो चुकी है। यानी दिसंबर के पहले वीकेंड में अब pushpa 2 थिएटर्स में अकेली बड़ी फिल्म होगी। ऑब्वियस सी बात है, नंबर ऑफ स्क्रीन्स भी इसी मूवी को ज़्यादा से ज़्यादा मिलेंगे। बॉलीवुड स्टार Vicky Kaushal की अगली film period drama Chhava theatres में pushpa 2 के साथ पहले क्लैश होने वाली थी। जहां Vicky Kaushal की Chhava 6 दिसंबर की रिलीज डेट काफी पहले अनाउंस कर चुके थे, वहीं Allu Arjun स्टारर pushpa 2 की दिसंबर रिलीज डेट बाद में अनाउंस करी गई थी। इसकी रिलीज डेट भी पहले 6 दिसंबर अनाउंस करी गई थी, लेकिन बाद में इसको एक दिन पहले 5 दिसंबर के लिए शेड्यूल कर दिया गया। pushpa 2 जैसी बड़ी फिल्म के एक दिन बाद रिलीज होने से किसी भी दूसरी फिल्म के लिए फायदे का सौदा नहीं कहा जा सकता। इसीलिए पक्के फिल्म फैंस और समझदार इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स की राय यही थी कि Chhava के मेकर्स को अपनी फिल्म किसी और डेट पर रिलीज करनी चाहिए, जो कि एक दमदार फिल्म नजर आ रही है। इसे क्लैश क्लैश की जिद में मतलब हमें इसका काम खराब नहीं करना चाहिए। और यकीन मानिए वाकई में ऐसा है। ट्रेड एक्सपर्ट तरण आदर्श ने सोशल मीडिया पोस्ट में Chhava के टलने की खबर के साथ फिल्म की नई रिलीज डेट भी शेयर करी। उन्होंने बताया कि विकी की फिल्म अब 14 फरवरी 2025 को आएगी। ये रिलीज डेट इसलिए खास है क्योंकि 19 फरवरी को छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती है। Chhava एक बायोपिक बताई जा रही है और इसकी छत्रपति शिवाजी महाराज के बेटे छत्रपति संभाजी महाराज के जीवन पर यह बेस्ड मूवी है।
ऐसे में नई रिलीज डेट Chhava के लिए गेम चेंजर भी साबित हो सकती है, क्योंकि एक माहौल इसको उस मूवी के हिसाब से दे देगा। वहीं Allu Arjun की pushpa 2 का पूरा प्रमोशन कैंपेन फिलहाल ये इशारा कर रहा है कि इस फिल्म की ओपनिंग इंडियन फिल्मों के कुछ ना कुछ बड़े रिपोर्ट, अ, रिकॉर्ड्स तोड़ेगी भी और कईयों को चैलेंज भी करेगी। Allu Arjun की स्टार पावर और पुष्पा की ब्रांड वैल्यू का जलवा लोगों ने कुछ दिन पहले ही फिल्म के ट्रेलर में देखा था। करीब 24 घंटे में ही यूट्यूब पर इस मूवी के ट्रेलर को 100 मिलियन व्यूज से ज़्यादा, अ, ट्रेलर के ऊपर ही आ गए थे। इंडियन फिल्मों के सबसे, अ, ज़्यादा व्यूज़ वाले ट्रेलर्स में से एक अब ये ट्रेलर बन चुका है। आ, फिल्म से श्रीलीला का आइटम नंबर भी हाल ही में रिलीज हुआ था और इस गाने को भी जनता का देखिए नाना करते भी प्यार तो मिल ही रहा है। फिल्म का हर एक मटेरियल फिलहाल जमकर वायरल हो रहा हो, चाहे वो पोस्टर हो, ट्रेलर हो, गाने हो, कुछ भी हो। Allu Arjun का भौकाल भी इस समय खूब लोगों के सर पर चढ़कर बोल रहा है। ऐसे में pushpa 2 के पास इस साल की सबसे कमाऊ फिल्म बनने का पूरा पूरा एक चांस है। बल्कि इस साल की नहीं, मुझे लगता है कि अब तक की भारत में बनी हुई मूवीज में सबसे ज्यादा पैसा कमाने का भी चांस इस समय pushpa 2 के पास में है। बस दिक्कत एक ये है कि ये मूवी अपने किए हुए वादे के ऊपर कितना खरा उतरती है। दरअसल ये बात कहना गलत नहीं होगा कि हम लोग ऐसी कई सारी मूवीज को पास में देख चुके हैं जिन्होंने कि अपने दर्शकों से प्रॉमिस तो काफ़ी सारे किए थे कि भाई हम ऐसी मूवी बनेंगे, हम वैसी मूवी बनाएंगे, हम ये करके दिखाएंगे, हम वो करके दिखाएंगे, लेकिन जब हम वाकई में थिएटर्स पहुंचते हैं तो वहाँ पर ऐसा लगता है कि यार ये तो चाय कम पानी है। तो ऐसे में हम लोग बस यही चाहते हैं कि जो हाइप pushpa 2 के साथ बन रही है, मेकर्स ने उसके साथ में जस्टिस किया हो और, अ, जो दर्शक एक्सपेक्ट कर रहे हैं वही चीज़ उनको देखने के लिए भी मिले। क्योंकि यहाँ पर जो सिनेरियो फिलहाल सेट होता हुआ दिखाई दे रहा है वो तो pushpa 2 के बड़े से बड़े रिकॉर्ड्स को तोड़ने की बात कर रहा है। और यकीन मानिए जब pushpa 2 थिएटर्स में आएगी तो पब्लिक पागल हो जाएगी अगर इस मूवी की कहानी शानदार रही तो। क्योंकि कई बार होता है कि मेकर्स पैसा पीटने की जल्दी में कुछ ना कुछ बड़े ब्लंडर्स कर देते हैं, लेकिन pushpa 2 के साथ ऐसा नहीं है। एक लंबा अरसा अब 2-3 साल का बीत चुका है pushpa 2 को और पुष्पा द, अ, पुष्पा राइज को, र-, रूल को, जो भी थी, हाँ, पुष्पा द रूल को रिलीज हुए, तो ऐसे में अब एक अच्छा खासा समय सभी को मिला है। फहद फाजिल को भी जितना कुछ ट्रेलर में हम लोगों ने देखा, उनको देखकर काफ़ी अच्छा ही लगा कि नहीं यार, ये अब कलाकार जो है ये भी एक नए तरीके से अपने रोल को प्रेजेंट करने वाला है। चीज़ें जो हैं फिलहाल Allu Arjun की इस मूवी को लेकर काफ़ी हद तक पॉजिटिव चल रही हैं। बस पब्लिक को अगर ये मूवी भा गई तो आप यकीन नहीं करेंगे, ये मूवी दिन दुगनी और रात चौगुनी कमाई करने वाली, सिंपल एज दैट। अभी तो इसके जो ओ टी टी, अ, रिलीज और जो प्री बिजनेस हम लोग कहते हैं ना, उसी में ऐसी खबरें आ रही हैं कि भाई ये मूवी 650 करोड़ का बिजनेस तो ऑलरेडी कर चुकी है। मतलब digital rights, satellite rights, music rights, इन सबको बेच कर जो एक मूवी बिजनेस करती है, तो वो उसमें ये मूवी करीब 650 करोड़ का बिजनेस ऑलरेडी कर चुकी है। तो भाई आप इसी से एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस मूवी का मैग्नीट्यूड कितना बड़ा है। भाई Allu Arjun के बारे में अगर हम लोग बात करें, rashmikamandanna के बारे में बात करें, इनकी फीसेस के बारे में बात करें, तो, अ, जिस तरह की श्रीलीला की फीस निकल कर आई थी कि एक आइटम सॉन्ग करने के उन्होंने 2 करोड़ रुपए लिए, केजीएफ में हम लोग उनको ऑलरेडी देख ही चुके हैं और उस गाने को भी अभी जो गाना आया है श्रीलीला का उसको भी काफ़ी पसंद किया जा रहा है।
इसके अलावा rashmikamandanna के बारे में बताया जा रहा है कि 10 करोड़ रुपए उन्होंने इस मूवी के लिए चार्ज किए हैं। बट यकीन मानिए जो 500 करोड़ रुपए का बजट इस मूवी को बताया जा रहा है, उसमें से जो रिपोर्ट्स बता रही हैं कि भाई 300 करोड़ रुपए की फीस तो अकेले allu arjun ने ले ली। तो अब कहीं ना कहीं एक्टर को पता है ना कि भाई वो इस फीस को साथ जस्टिस कर सकता है, तभी तो उसने इतनी फीस ली है। एक तो मूवी का सब्जेक्ट इतना शानदार है कि लोग वैसे भी इस मूवी के इंतजार में बिल्कुल पगला रहे हैं। तो ऐसे में एक एक्टर के तौर पर allu arjun ने भी अपने बार को बढ़ा दिया, 300 करोड़ रुपए की फीस चार्ज करी। ये भारत में किसी भी एक्टर के द्वारा ली गई फीस के तौर पर, रकम के तौर पर ये सबसे बड़ी रकम है। तो यहाँ पे ये कहना गलत नहीं होगा कि Allu Arjun is the biggest star of India right now, जहाँ पे कई सारे स्टार्स अपने, अ, बनी बनाई मूवी इंडस्ट्री को छोड़कर राजनीति में जाकर शामिल होकर अपने करियर को चौपट कर रहे हैं। वहीं पर allu arjun इस बात को बखूबी समझ रहे हैं कि भाई अगर मैं यहाँ पर अपने फैंस के लिए कुछ ज़्यादा अच्छा बेहतर कर सकता हूँ तो मुझे उसके लिए काम करना पड़ेगा, और allu arjun इस समय वही चीज़ कर रहे हैं। अब देखिए, दुनिया जहान में तो बथेरी बातें चलती रहती हैं कि अरे ऐसा है वैसा है, ये है वो है, फलाना है ढिमकाना है, लेकिन देखिए जो चीज़ हमें सामने प्रत्यक्ष तौर पर दिखाई दे रही है उसको हमें डिनाई नहीं करना चाहिए। और इसीलिए यहाँ पर बॉलीवुड को अप्रिशिएट करना ही बनता है कि उनको जैसे ही दिखा कि भाई नहीं, सामने वाली जो ये मूवी है ये वाकई में कुछ धमाके कर सकती है, कुछ बड़ा कर दिखाने की इसमें क्षमता है, उन्होंने खुद ही अपने पैर पीछे खींच लिए। क्योंकि Chhava का जो अभी तक लुक्स वगैरह सामने आए हैं उसमें वो मूवी वाकई में काफ़ी प्रॉमिसिंग लग रही है। और मैं भी यही चाहूँगा कि उस मूवी को ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें, क्योंकि एक तो vicky kaushal उसमें एक्टर हैं तो ऑब्वियस सी बात है उन्होंने उस रोल में भी कुछ नई जान फूकी होगी। तो ये सब चीज़ें ऐसी होती हैं, मटेरियल ऐसा होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। बाकी आप मुझे बताइए आपका क्या कुछ कहना है pushpa 2 के बारे में, प्रेडिक्शंस आपके क्या हैं? मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।